अस्सानाम ओरेकुम हेलो एव्रीवन आपको बता रहे हूं मैं आपको बता रहे हूं विद दा हल्प ओफ लाइन हम लेटर्स नंबर एन हरूफ कैसे राइट करते हैं इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि हम फोल लाइन पर बॉक्सिस में और वन लाइन पर कैसे राइट करेंगे आज मैं आपको लेटर जे जीरो और हर्फ तो यह लिखना सिखाऊंगी हमारी लेटर जे की फोर्मिशन में जैसे के मैं इस स्क्रीन पे नज़र आ रहा है सबसे पहले हम ड्रॉ करेंगे वर्टिकल स्ट्रेट नाइन और इसके साथ हम जोईन करेंगे उसके एंडिंग पॉइंट से लिटर कर्व और इसके टॉप पे ड्रॉ करेंगे हाइसेंटर स्ट्रेट लाइन हमारे स्मॉल लेटर जे में वर्टिकल स्ट्रेट नाइन उसके एंडिंग पॉइंट से ड्रॉ करेंगे लिटर कर्व और जब हम उसके टॉप पॉइंट के उपर dot draw करेंगे तो हमारा small j create होगा letter j की formation easier और हमारे little learners easily write कर लेते हैं number nine के बाद हम write करते हैं number ten number ten में हम one write करते हैं जो के हमारी vertical straight line है और इसके साथ जो हम zero write करते हैं तो zero का concept देने के लिए हम उन्हें round shape draw कर बाते हैं round shape में हमने zero को circle नहीं बनाना बलके over की shape देनी है बहुत साए learners zero को letter o की तरह write करते हैं जो के wrong है हम उसके tip से start करेंगे जैसे के हम vertical straight line draw करते हैं tip से start करके हम उसे end तक oval की shape देंगे हर्फ जोहें सबसे पहले draw करेंगे vertical straight line उसके ending point से slant line और जहां हम vertical straight line और slant line को join करेंगे उस point से हम letter curve draw करेंगे और hand moment से zone की face की shape देंगे तोहें और zone में just dot का difference है dot हम अपने learners को pencil की tip से draw करना सिखाते हैं हरूफ हमारे pre-learners के लिए थोड़े difficult होते हैं lines की practice जितनी जादा अच्छी होगी learners उतना easily हरूफ write कर लेंगे जैसे के मैं अपने previous lectures में भी आपको बताती आई हूँ के सिखाने के बाद अगर हम board पर practice करवाएंगे तो वो long lasting होगा और हमारे pre-learners board पर write करना पसंद करते हैं अब मैं आपको बताऊंगी हमारी worksheet या हमारी home assignments जो के dotted होती है और हम सबसे पहले सबसे पहले हम dotted write करवाएंगे फिर single dot पर और फिर हम independent writing करवाएंगे dotted write करने से हमारी लेंडनेस की information letter number और हरूफ के according सेट हो जाती है वो easily write कर लेती है अगर में या lecture आपको पसंद आये हो तो प्लीज में लेक्चर को लाइक करें सब्सक्राइब करें अलाहाफेज